नमस्तार दोस्तों कैसे आप सब स्वागें तक फिर्ट से आप एक नए वीडियो में दोस्तों आज का वीडियो खास इंपॉर्टेट उन भाईयों के लिए होने वाला है जो मेरे भाई पेंटर के काम से दुबई की नमबर वन कंपनी में जाना चाहते हैं बहुत दिनों से आप लोगों का मैसेज आ रहा था कमेंटस आ रहेते कि सारा पेंटर का डिमांड कब आएगा थो दोस्तों आज तयों दुबई के लिए पेंटर का इंटर्वियू लेकर आया हूँ तो आज इस इंटर्वियू में टोटली 5 फ्रेट है तो ये वीडियो आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आपके trade से संबन्दित आपके काम से संबन्दित ये video होने वाला है इस video के अंदर 5 trade है क्ऊन-कॉन सा trade है इसके अंदर क्या condition है ये total जनकारी मैं आज अपने इस video में दूँगा तो इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन यूसफुल होगा आपके काम के लाइक होगा तो बिना देरी के फड़ापण वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो जो सबसे पहला ट्रेड है और जो जाता संखेया में है वो है सेंड ब्लास्टर तो जो मेरे भाई सेंड ब्लास्टर है सेंड ब्लास्टर के काम से दुबई में जाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो अगर हम सेंड ब्लास्टर की बात करें तो 50 quantity में 50 quantity में हमें Sandbraster चाहिए और उनकी अगर हम salary की बात करें तो salary मिलेगा 1400 से लेके 1500 तिरहम प्लस food company की तरफ से है उसके बाद से overtime है basic 8 घंटे का duty है और सबसे अच्छी चीज employment visa है तो interview में आना तो बनता है दूसरा जो trade है वो है हमारा spray painter तो जो मेरे भाई spray painter के काम से doing में जाना चाहते हैं उनका भी स्वागत है अगर spray painter की हम बात करें salary की तो 1400 से 1500 तिरहम spray painter मिलेगा लेकिन spray painter की quantity थोड़ी कम है 15 quantity में spray painter चाहिए 8 घंटे का basic duty है employment visa है तीसरा जो हमारा trade है जो मेरा favorite है वो है helper तो जो मेरे भाई helper है वीडियो को like करें चैनल को subscribe करना न भोले ताकि आपके काम से सम्मंधित रोजगार का वीडियो daily YouTube पे आए ताकि आपको पता चल जाए कि कहां पे अच्छी company का रोजगार आया हुआ है तो जो मेरे भाई helper है उनका salary है 750 दिर्ण फुल जो है कंपनी की तरफ से है employment visa है इसके बाद से जो चौथा trade है वो है painter four man तो जो मेरे भाई painter four man है उनका ITI होना बहुत ज़रूरी है अगर आपके पास ITI है तो आप इस job में जा सकते हैं साथ में गल्फ का experience होना चाहिए इसके बाद से अगर painter four man की हम salary की बाद करें तो 1500 से लेके 2000 दिर्हम तक salary मिल सकता है पाचवा जो हमारा trade है वो है painter supervisor तो जो मेरे भाई painter supervisor है उनके पास diploma या degree होना चाहिए painter supervisor के पास painter supervisor की हम salary की बाद करें तो 3500 से लेके 4000 दिर्हम तक salary उठा सकती है तो ये 5 trade है दोस्तों इस चीज मैं और बता दू अगर काम का अच्छा knowledge है आपके पास तो salary 100 दिर्हम 200 दिर्हम बढ़ ही सकती है घटेंगी नहीं salary आपकी बढ़ेगी ये आपके काम के उपर निर्भर करता है जिस तरह से आप interview देंगे उस हिसाब से आपके salary बढ़ेगी तो दोस्तों ये हो गया trade के बारे में जानकारी अब इसके अंदर दो condition है ये condition आप जरूर सुनिएगा और उसके बाद से आएगा interview के लिए दोस्तों जो सबसे पहला condition है वो ये है कि आपके पास 3-4 साल का gulf experience होना चाहिए इन 5 ट्रेड में helper को कम से कम 1-2 साल का gulf experience होना चाहिए helper को भी अब बाकी जो भी trade मैंने बता रहा है sand plaster, spray painter, painter foreman, painter supervisor इन सब के पास 3-4 साल, 5 साल का अच्छा gulf का experience होना चाहिए दूसरा जो condition है वो ये है कि आपका passport ECNR होना चाहिए तो एक बार interview में आने से पहले अपने passport को आप जरूर चेक कर लेजिएगा कि क्या आपका passport ECNR है कि नहीं है तो जी मेरे भाई का passport ECNR है वही आ सकते हैं interview के लिए अब दोस्तो हम उम्र की बात कर लेते हैं कि कितने उम्र तक लड़के चलेंगे interview के लिए अगर हम सेंड ब्लास्टर की बात करते हैं तो दोस्तों सेंड ब्लास्टर की जो age है वो होनी चाहिए 28 साल से लेके 40 साल तक यानि कि 27 साल वाला और 41 साल वाला नहीं चलेगा तो जिन मेरे भाई की उम्र 28 से 40 के बीच में है कि उवर वही आ सकते हैं interview देनी के लिए ऐसी अगर मैं spray painter की बात करूँ तो spray painter का भी उम्र जो है 28 साल से 40 साल के बीच में होना चाहिए अगर आपका age उम्र 28 साल है तो भी चलेगा interview में आप आ सकते हैं 40 साल है तो भी आप interview में आ सकते हैं अब दोस्तों हम बात करते हैं कि helper में कितना उम्र होना चाहिए तो जो मेरे भाई helper है और helper काम से दुबई में जाना चाहते हैं तो उनका जो उम्र है 25 साल से लेके 40 साल के बीच में उनका age होना चाहिए painter foreman और painter supervisor का age 28 से लेके 42-45 साल के बीच तर चलेगा अब दोस्तों इसके अंदर एक छोटा सा और चीज है कि English बोलने आना चाहिए तो जो मेरे भाई थोड़ा बहुत English बोल लेते हैं थोड़ा बहुत English पढ़ लेते हैं उनको preference थोड़ा पहले मिलेगा या जो मेरे भाई सौदी Aramco projects पे काम करके आए हैं उनको भी थोड़ा पहले preference मिल सकता है क्लाइंट की तरब से तो ये सारे कंडिशन थे कंपनी बहुत अच्छी है सेलरी अच्छा है इसका इंट्रव्यू गोरखपुर आफिस में बहुत जल्द आने वाला है तो मैं अपने सारे भाईों से request करूँगा कि जो मिरे भाई Sand Blaster है Sand Blaster के काम करते हैं और Sand Blaster के काम से दुबई की अच्छी कंपनी में जाना चाहते हैं तो comment मेरे को जरूर करें ताकि हमें पता चल जाए कि कौन-कौन भाई Sand Blaster है तो दोस्तों फिलाव वीडियो में सर्फ इतना वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बता हैं और आपके traits से सम्मन्थे ये वीडियो है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी भेड़े ताकि उन्हें भी पता चले कि गोरपुर आफिस में पेंटर की बारिश होने वाली है तो खलाव दोस्तों वीडियो को मैं यहीं अंत करता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद